सबसे पहले मुझे इस बिल पे बॉलने का मोका दिया, इसलिए भी धन्यवाद, मैं ये कहना चाहती हूँ, अभी हम गांधी जी की प्रतिमा के वहाँ से आये हैं, हम सब महिला संसदों ने एक बहुत महत्रपूर्ण चीज का विरोध किया, कि जिस प्रकार से भारतिय संसद औ अपोजिशन की पाटिया कर रहे हैं, उसका हम महिलाएं विरोध कर रही थी, और आज मैं इस अपनी वाणी की अपनी भाशन को सुरवात करने से पहले भी उसका विरोध करना चाहती हूँ, कि जिस प्रकार से हमारे संसदों ने उपराश्रपती जी का अपमान किया, और जि इस पे मुझे अरुन जेटली की एक बात याद आई, अरुन जेटली जी को हम हरवक याद करते हैं, सबसे उंदा कानून मंत्री हमारे सबसे अच्छे नेता थे, उन्होंने एक बार कहां था ओपोजिशन को, कि इस मोड पर घबराके न थम जाईए आप, इस मोड पर घबर जो बात नहीं है, उसे अपनाईए आप, अभी नया बिल आ रहा है, भारत का नव निर्मान हो रहा है, तो जब बात नहीं है, उसे अपनाईए आप, डरते हैं नहीं रहा पे चलने को क्यों आप, डरते हैं नहीं रहा पे क्यों चलने से आप, हम आगे आगे चलते हैं, आज चाहिए है आप जब भारत को हम आगे ले जाना चाहते हैं भारत की संसद में लोक तंत्र को साथ में मूल्यों को ले जाना चाहते हैं तो हम चाहते हैं कि भारत की संसद को नाटक ग्रहना बनाके इस संसद का आपमान रखे और अपमान न करें सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहती हूँ आदर्णिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी को कि उन्होंने हर चीज जब से सरकार आई है 2014 से ये भारत सरकार गरीबों के लिए महिलाओं के लिए गरीबों के लिए हर किसी तपके के लिए समर्पित की और मुझे अच्छा भी लगता है जब उन्होंने कहा था इस तो भी ये विमिन लेट डिवलाप्मेंट कि महिला को उस बीच में रखके भारत जब आगे जाएगा समाज आगे जाएगा तो भारत और पुर्जोर रूप से आगे जा सकता है तो उनको धन्यवाद देना चाहती हूँ कि हर कोई बिल हर कोई कानून ये भारत की जन्ता हर प्रकार की जन्ता हर प्रकार का तपका को विचार करके ही ये कानून लाया गया है अमित भाई को धन्यवाद भी करना चाहती हूँ कि कश्मीर भारत का शीर शह है और हमारा, we call it crown of India कश्मीर हमारा मुकट है हमारी जान है, हमारा आत्मा है ये हम सर्व भाषणों में कहते जा रहे थे और लड़ रहे थे लेकिन कतिनी और करनी में फरक भारतिय जनता पार्टी दिखाती नहीं है जब भारतिय जनता पार्टी ने सरकार लाई और धारत 370 हटाके हमारे अमिच शाह ने ये दिखाया कि कश्मीर भारत का मुकट है और उसका सम्मान हम करके दिखाएं ले तो हर कोई कानून इसी रूप से भारत के सम्मान के लिए जनता के सम्मान के लिए लोगों के लिए और लोग तंत्र को मजबूत कराने के लिए है हर कोई कह रहा है यहाँ पर गुलामी की इन मानसिक्ता से हम आगे बढ़ रहे हैं 1860 में ये कानून बनाए थे ये कानून was to control the people of India not to govern the people of India जब 1860 में बनाए और आज 2003 में जब ये कानून अलग रूप से बनके आ रहे हैं is to govern and reform कानून को reform करके उसको समाज को कैसे आगे ले जाए इसके लिए इन कानूनों को बनाया दो साल लग गये ठीक है मानसिक्ता से तोड़के आगे बढ़ने के लिए समय लगता है मेरे मित्र ने बहुत अच्छा बोला कि अंग्रेज और कॉंग्रेस एक जैसे ही थे और उसी रूप से उन्होंने भी कानून आगे बढ़ाए लेकिन आज नई सुभा आई है इस नई सुभा में नागरिक की सुरक्षा भी होगी कानून में सुधार भी होंगे और समाज का सम्मान भी होगा मैं संग्षिप्ट रूप में सिर्फ कहना चाहती हूं यहां पर everybody spoke about कैसे कानून रिफाव महरे सब हो रहा है मैं दो चीजों पर धन्यवाद देना चाहती हूं कि इन सुधारों में महिलाओं की सुरक्षा को लेके विशेश ध्यान दिया गया है cruelty is defined specifically which is very important in this country against women mental illness is a very widely defined issue तो mental illness को unsound mind के हिसाब से भी उसको देखा गया है एक बहुत अच्छी बात किये चोटे-चोटे माफ करिये चोर उचकते हम कहते हैं कि चोटी-चोटी गहतनाएं होती और गलतियां करते हैं उनको जेल में डालके जिंदेगी बरबाद करने से अच्छा उनको community service में लाके समाज में काम करने के लिए समाज में सुधारक रूप से देने के लिए जरूरत है मैं सिर्फ संक्षमेक संचेट में एक मिनिट में बात कहूंगी मेरे साथी सब बोल चुके हैं सब बोलने वालों के लिए हर समाज के लिए हर तपके के लिए सब खड़े मैं बोलना चाहती हूँ जो बोल नहीं सकते मासूम जानवर भारत की संस्कृती भारत की हिंदू संस्कृती विचार धारा ये सब कुछ मनुष्च और प्रकृती को विचार को लेके साथ में चलती है मनुष्च और प्राणी साथ में रहते हैं प्राणी विशेशकर हमारे भागवान भी लेके चलते हर भागवान भारती हिंदू संस्कृती में विश्णू हो ब्रह्मा हो हर किसी के साथ कहीं न कहीं प्राणी जुड़े हो रहते हैं क्योंकि प्रकृती ज़रूरी है हम ये भी कहते हैं गो माता के अंदर सारे भगवाने उनको नमश्कार कर दे तो सब ठीक हो जाएगा मैं इतना ही कहना चाहते हूं धारा 377 को स्ट्राइक डाउन किया लेकिन वो आधा स्ट्राइक डाउन किया था कि दो कंसेशन लोगों पे सेक्स जो है उसको अडमिट कर सकते हैं लेकिन आप जानते हैं ये गाओ और शहर की बात नहीं है प्राणियों पे लेंगिक अत्याचार होते हैं उनको तकलीर दी जाती है और उन पे उभी कल जाके कभी गो माता पे या किसी भी प्राणी पे एक प्रकार के लेंगिक अत्याचार हर जगा होते हैं जब अभी उस ऐसे आदमी को पकड़ना हो तो आज धारत 377 तो थोड़ी बची हुए प्राणियों के लिए, लेकिन वो BNS पे नहीं है, तो इसका कहीं प्राणियों पे अत्याचार होने के लिए प्रावधान आप कर सकते हैं, उनके लेंगी कुछ फीरन के लिए, तो बहुत अच्छा होगा, मैं इतना ही कहना चाहती है कि आर्टिकल 21 में कहां जाया है कि स्टेट हैस फंडमेंटल ड्यूटी तू प्रिटेक्ट ओल्टू सच असॉल्ट, उसमें प्राणियों भी आते हैं, पीसी ए एक जब तक अमेंड नहीं होता, तब तक 428 में से आप 325 आपने कि प्राणियों को तकलीफ हो तो 50 रुपे में आदमी चूट जाता है, प्राणियों पे लहंगी कत्या चार करो, प्राणियों को मार डालो, लेकिन तब तक ये प्राविधान कर सके कि कड़ी सज़ा वैसी रही, जो धारा 327 में प्राणियों में तकलीफ देने वाली होती हो, तो मैं चाहती हूँ कि इस प्राविधान को देखा जाए, ये बहुत जरूरी है, अंत में इतना ही कहूंगी, महात्मा गांदी जी ने कहा है, the greatness of a nation and its moral progress can be judged by the way its animals are treated, तो हम सब हमारी संस्क्रीति को आगे लेके बड़े, धारा 327 में जो प्राणियों पे अत्याचार होने प्राविधान को फिर से आप देखें, तो जब अत्याचार होता है, बड़े क्रिमिनल, छोटे-छोटे, बेजुबान पे ही अत्याचार करके बड़े होते हैं, इस विचारधारों को रोकने के लिए इसको आप जारी रखें कहना चाहती हूँ, बहुत-बहुत धन्यवाद अपार होता है, बहुत भाविदान को बदोटे कहना चाहता है, बहुत-प जब होते हैं, बहुत-पोटे कहारी रखें कहता है, बहुत-ज़वदेधे कहां ऊत्यां कहारी कहां ओन्यवादी।